अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my channel. So guys, आज मैं आपके लिए फिर से एक बिस्तर का डिज़ाइन लेके हाजिर हूँ। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने रेड कलर के बिस्तर का धागा लिया है और उससे मैं रनिंग स्टिचिंग करूँगी। बिस्तर सिलने के लिए ज़्यादातर हम रनिंग स्टिचिंग का ही यूज़ करते हैं। सो इसीलिए मैं रनिंग स्टिचिंग से ही डिज़ाइन ज़्यादा बनाती हूँ, ताकि आप बेसिक स्टिचिंग है ये, इस स्टिचिंग को कोई भी कर लेता है और बहुत आसानी से स्टिचिंग कर लेता है इंसान। सो इसी स्टिचिंग का यूज़ करके मैं बिस्तर का सुजनी का डिज़ाइन बताती हूँ। तो चलिए देखिए, सिंपल सा हमें रनिंग स्टिचिंग करते जाना है। सो गाइस, इस डिज़ाइन की फुल डिटेल वीडियो ऑलरेडी मैं शेयर कर चुकी हूँ, कुछ दिन पहले किया था मैंने शेयर, बनाने की वीडियो शेयर नहीं कर पाई थी अभी तक। सो इसीलिए मैं इस डिज़ाइन की बनाने की वीडियो भी शेयर कर रही हूँ। सो देखिए, हम बहुत सिंपल डिज़ाइन को बनाना है और डिज़ाइन देखने में बहुत ही अट्रैक्टिव और बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। सो पूरा डिज़ाइन देखिएगा किस तरीके से डिज़ाइन बना रही हूँ मैं, step by step. Step by step देखने से गाइस सही से समझ में आता है, पता चलता है कि कैसे डिज़ाइन बनेगा। सो दूसरा लाइन भी हम रनिंग स्टिचिंग बनाकर तैयार कर लेंगे। सो देखिए, दोनों ही तैयार कर लिया। ऐसे ही सभी दो लाइनें जो पास पास है उसको हमें रनिंग स्टिचिंग करके तैयार कर लेना है। और ये जो दूर है थोड़ी सी, उसको हमें अब येलो कलर के बिस्तर सिलने के धागे से ही बनाना है। सो देखिए उसको कैसे बनाना है। उसमें हम पहले रनिंग स्टिचिंग करेंगे इस तरीके से। बहुत डिज़ाइन को बनाना सिंपल है और इस डिज़ाइन को बनने के बाद बहुत ही अच्छा लगेगा। देखिए, और अब हम यहाँ पे लेज़ी डेजी बनाएंगे छोटा सा। सो देखिए, और ये बीच में हम लेज़ी डेजी बना रहे हैं, इसकी वजह से ही खूबसूरती बढ़ जा रही है इस बिस्तर की। और सबसे बड़ी बात, इस बिस्तर पे बनाने का तरीका आप लास्ट में देख पाएंगे कि कैसे हमने बनाया है। सभी बिस्तर पे हम सीधा सीधा लाइन बनाते हैं, बट इसमें हमने कुछ अलग यूज़ किया है। सो उसे देखिएगा लास्ट में, वीडियो को पूरा देखेंगे तो लास्ट में मैंने वीडियो डाला है कि किस तरीके से हमने ये पूरा डिज़ाइन बनाया है। सो देखेंगे तो समझ में आएगा कि कितना ही खूबसूरत लग रहा है। बस हमने कुछ थोड़ा सा ट्रिक यूज़ किया है कि इस तरीके से नाक सीधा सीधा लाइन बना ना बनाकर थोड़ा सा हमने डिफरेंट बनाया है। सो लास्ट में देखकर ज़रूर बताइएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि डिज़ाइन कैसा लगा, आपको बनाने का तरीका कैसा लगा, कि कुछ अलग करने की कोशिश की गई है तो क्या आपको पसंद आया। सो गाइस, इस तरीके की और वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बने बेल के आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिलती रहेगी। और साथ ही साथ गाइस, मेरे चैनल को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस तरीके के डिज़ाइन बना सकें। सो देखिए, हम इसी तरीके से पूरा डिज़ाइन तैयार कर लेंगे। देखा आपने कैसे हम बीच में रनिंग स्टिचिंग कर रहे हैं और कुछ दूर पे हम लेज़ी डेजी का यूज़ कर रहे हैं। सो इसी तरीके से बनाते जाना है। पूरा डिज़ाइन बनाकर हमें तैयार कर लेना है। सो देखिए गाइस, पूरा डिज़ाइन बनकर तैयार है। कितना ही खूबसूरत डिज़ाइन लग रहा है। I hope आपको पसंद आया होगा। मैंने आपको बताया कि कुछ यूनिक डिज़ाइन हमने बनाया है। सो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।